दोस्तों, जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज और जय श्री गुरुदेव जी। तो दोस्तों, आज जो है आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो मैं लेके आई हूँ और जो है आने वाली 24 तारीख को गुरु पूर्णिमा का त्यौहार है, बहुत ही धूमधाम से लोग मनाते हैं। और जो है दोस्तों, आपको इस वीडियो में बहुत सारी जानकारी ऐसी मिलने वाली है कि गुरु क्या हैं, गुरु जो है हमने कैसे बनाने हैं या गुरु की जो महिमा है वो क्या है। बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल था और गुरु का चयन आपको किस तरह से करना चाहिए। तो दोस्तों, अंत तक बने रहें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। और जो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हमारे जो चैनल है इसमें बहुत सारी आपको ज्ञानवर्धक वीडियो जो है हम डालने की कोशिश करते हैं। ग्रह दोष, ग्रह पीड़ा, घर से घर में समस्याएं, बालाजी की शक्तियां और भी बहुत सारी चीज़ें आपको इस चैनल पे ही मिलेगी। तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें जिससे जो है आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। गुरु गोविंद दोनों खड़े, कायो लागे पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो मिलाए। दोस्तों जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। भक्तों आप सभी का कल्याण हो। मेहंदीपुर की पवित्र शक्तियाँ आपके घर में वास करें, सुख शांति दें, सुख समृद्धि से भरपूर करें और तीसरी लहर से भी आपको सुरक्षित रखें। ऐसी कामना आपके परिवार के लिए अपने इष्ट देव श्री बालाजी महाराज से मांगते हैं। तो दोस्तों आज का जो मेरा इनका जो टॉपिक है गुरु, गुरु की महिमा का बहुत ही गूढ़ रहस्य है। गुरु एक बहुत ही गूढ़ रहस्य के बारे में मैं आपको आज बताना चाहता हूँ, उसके ऊपर से पर्दा उठा, उठाना चाहता हूँ। गुरु जैसे कि प्रथम गुरु कौन, प्रथम गुरु कौन है? प्रथम गुरु हमारी माँ है जो हमें चलना सिखाती है। इस मृत्यु लोक पर हमने जन्म लिया अपनी माँ से, तो हमारा जो प्रथम गुरु है हमारी माँ है। हमारी माँ को हमें आदर भाव और प्रथम गुरु मानकर हमेशा चलना चाहिए। हर व्यक्ति की, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसकी कोई माँ ना हो, और माँ से ही जन्म हमारा होता है, तो माँ ही हमारी प्रथम गुरु मान मानी जाती है। और मैं चाहता हूँ कि अगर आज गुरु की वीडियो सुना रहा हूँ तो एक छोटा सा भजन अगर मैं सुना दूँ तो आपको कोई एतराज़ तो नहीं, कोई किसी प्रकार का ऐतराज़ होना नहीं चाहिए।
ना ना कोई
तो मैं अपने गुरु के लिए एक छोटा सा भजन करता हूँ। करता करे ना कर सके, गुरु किए सब हो, सात दीप नौ खंड में गुरु से बड़ा ना कोई। सारे तीर्थ धाम आपके चरणों में। हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में चरणों में। सारे तीर्थ धाम आपके चरणों में। हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में। क्या क्या है? गुरुदेव के चरणों में हमेशा प्रणाम करना चाहिए। आपका प्रथम अधिकार है उनके चरणों में नतमस्तक रहना, क्योंकि गुरु की आज्ञा हर कार्य को करने से पहले होती है। गुरु हर शक्ति से पहले पूजनीय माने जाते हैं। वो क्यों माने जाते हैं? गुरु शब्द का क्या मर्द, दो शब्दों का क्या अर्थ है, क्या तत्व है? गुरु गुरु मिने अंधकार और रू मिने अंधकार से लेके जाने वाला। मान लो ज्ञान की तरफ, हमें ज्ञान की तरफ जो लेकर जाता है वो ही गुरु है। उस संसार, उस माया रूपी कष्ट रूपी संसार में हमें जो बाहर निकालता है, उस भव सागर से बाहर निकालता है, वही गुरु है। और गुरु जो है इस संसार में कई तरीके से बताए गए हैं। जैसे कि हमें प्रथम गुरु हमारी माँ है, तो द्वितीय गुरु हमें जो शिक्षा ग्रहण जहाँ से प्राप्त होती है हमारे गुरुकुल जो होते हैं। और गुरु की जो परंपरा है हमारे प्राचीन काल में ये युगों युगांतरों से चली आ रही है। जैसा कि आपको पता है कि आने वाली 24 तारीख को दिन शनिवार को आषाढ़ मास की पूर्णिमा पर व्यास जी का जो गुरु की रीत है वहीं से चली है, व्यास पूजा होती है और उन, उन, उन्हीं की रीत के कारण ही गुरु का रहस्य है। गुरु का मतलब जो इस संसार का समस्त ज्ञानी व्यक्ति, और गुरु का रहस्य गुण रहस्य माना जाता है, जो हमें शिक्षा प्राप्त करे।
जो हमें शिक्षा
वैसे तो हमें शिक्षा किसी से भी प्राप्त हो सकती है, चाहे थोड़ी शिक्षा हो चाहे बड़ी शिक्षा हो, लेकिन वो शिक्षा तो शिक्षा ही मानी जाती है। उसी प्रकार से क्या होता है कि इस संसार के अंदर जब हम गुरु को प्राप्त करते हैं, हम अपने गुरु का चयन कैसे करें, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा किस प्रकार से आपको गुरु का चयन करना चाहिए। तीन प्रकार से होते हैं, संसारिक, आध्यात्मिक और साधा साधिक। जैसे कि आप कोई साधना कर रहे हो तो आपको साधना के अंदर आपके गुरु की शक्ति, मेरी भक्ति मेरे गुरु की शक्ति, फुरो मंत्रो ईश्वरो वाचा। कोई मंत्र में शक्ति प्रवेश करवानी हो तो गुरु की भक्ति होनी जरूरी है, गुरु की शक्ति होनी जरूरी है उस मंत्र के साथ, तभी कोई शक्ति काम करती है। अगर कोई भी, और गुरु की जो परंपरा है, गुरु मच्छिंद्र नाथ जी है जो गोरख नाथ जी के गुरु हैं, तो आप सोचिए उनकी कृपा कितनी प्रथम बताई गई है गुरु के माध्यम से। कोई भी वैदिक शक्तियां प्राप्त करनी है तो आप गुरु का चयन होना बहुत जरूरी है और गुरु का रहस्य बहुत ज्यादा उपयोगी है। इस संसार में अंधकार से परे लेकर जाता है हमें गुरु। अगर आप कोई साधना कर रहे हो तो आप अपने प्रथम अपने गुरु का सम्मान कीजिए, अपने गुरु से पूछिए कि हे गुरुदेव, मैं ये साधना कर रहा हूँ, मैं इस प्रकार की पूजा कर रहा हूँ, क्या मैं ये पूजा मेरे लायक है, उचित है या नहीं है। और अगर वो पूजा आपके लायक है तो गुरु ही बताएंगे। मान लो आप कोई साधना करते हो, साधना में कोई सिद्धि प्राप्त कर लेते हो या कोई शक्ति का आह्वान कर लेते हो। देखिए बुलाना, जैसे कि आपको पता था कि महाभारत के अंदर अश्वत्थामा ने क्या किया था कि उसने ब्रह्मास्त्र का आह्वान करना तो सीख लिया था, लेकिन उसे तरकश में वापस लेना नहीं सीखा। हालांकि उनके पिता से किसने, अर्जुन ने ही यही शिक्षा प्राप्त की थी, लेकिन तर्कस में वापस करना भी सीखा था। तो इसीलिए आपने अपना गुरु के प्रति इस प्रकार का गुण रहस्य देखना है कि गुरु के प्रति जो ज्ञान है अंदर उज्जवल प्राप्त करना है, अपने अंदर पैदा करना है, ज्ञान ज्यादा उठाना है, समझ गए। और गुरु का आदर भाव हमेशा करना चाहिए, गुरु की निंदा कभी नहीं करनी चाहिए। अगर आप गुरु की निंदा करते हो तो आप सबसे बड़े स्वयं परमात्मा की निंदा करते हो। ये बात आज सुन लेना, क्योंकि भगवान ने एक बात कही है कि इस कलयुग में मैं गुरु रूप में ही पूजा जाता हूँ और गुरु के बगैर मेरी कोई मानता नहीं कर रहा। तो इसी प्रकार से गुरु के अंदर ही परमात्मा पूजे जाते हैं, गुरु के रूप में ही परमात्मा। मान लो ये संसार क्या है, ये आपके लिए एक जाल है। गृहस्थ जीवन क्या है, एक जाल है, एक बहुत बड़ा जाल, एक बहुत बड़ा ताला। और गुरु क्या है, उस ताले की चाबी। मान लो चाबी आपके ब्रह्म कोण की चाबी, मान लो आपके मस्तिष्क में जो आपका उज्जवल ज्ञान को उदय करने की चाबी जो है वो गुरु ही है। अब गुरु का चयन कैसे करें? गुरु का चयन करने के लिए मैं आपको बताता हूं, अगर आप संसारिक गुरु को मानते हो तो संसारिक गुरु आपको हर प्रकार की ग्रस्त जीवन से बुराई, हर लक्ष्मी या किस प्रकार की दिक्कतों से बचाते हैं। संसारिक गुरु आपको चलना सिखाते हैं, उनके नाम का जो सिमरन करते हैं, परम पिता परमात्मा से मिलाने वाले ही गुरु होते हैं। तो उसी प्रकार जो आध्यात्मिक गुरु है, जिनसे आपको आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त होता हो, गूढ़ रहस्य का ज्ञान प्राप्त होता हो, जैसे कि बहुत ही गहरा रहस्य है किसी चीज के बारे में, किसी ग्रंथों के बारे में या किसी उपनिषदों के बारे में या किसी भी चीजों की वैदिक शास्त्रों के बारे में, भक्ति के बारे में, ऐसा गूढ़ रहस्य प्राप्त होता हो। और साधिक गुरु वो गुरु जो आपको साधना, वैदिक मंत्र, शास्त्रों और शस्त्रों को चलाना सिखा दे और हर प्रकार की विद्याओं का ज्ञाता हो, समझ गए। तो इस प्रकार से आपको गुरु का चयन करना चाहिए। अगर आप चाहते हो कि ये तीनों शक्तियां एक ही जगह मिल जाएं तो वो एक ही शक्ति एक ही गुरु में है। कौन है?
कौन है वो? गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णु, गुरुदेव महेश्वरा, गुरु साक्षात साक्षात परम ब्रह्मा, तस्मै श्री गुरुवे नमः। साक्षात महादेव ही, क्योंकि हमारे आराध्य गुरुदेव के श्री चरणों में हम कोटि कोटि नमन करते हैं। हृदय में महागौरी लक्ष्मी, कंठ शारदा माता है। जो भी मुख से वचन कहे वो वचन सिद्ध हो जाता है, वो वचन सिद्ध हो जाता है। हे गुरु ब्रह्मा, हे गुरु विष्णु, हे शंकर भगवान, आपके चरणों में। हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में, चरणों में सारे तीर्थ धाम आपके चरणों में। हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में। तो इस प्रकार क्या है कि इस प्रकार हृदय में महागौरी लक्ष्मी कंठ शारदा माता है, जो भी मुख से वचन कहे वो वचन सिद्ध हो जाता है। क्योंकि गुरु के जो मुख से जो वचन कहा जाता है वो एकदम ब्रह्मास्त्र की तरह लगता है। अगर गुरु का आशीर्वाद आपको मिल जाए, प्राप्त हो जाए, तो बहुत ही ज्यादा गुड रहस्य प्राप्त होता है। एक कहानी मैं आपको सुनाता हूं। एक कहानी क्या था कि एक तांत्रिक ने, एक व्यक्ति ने एक तांत्रिक से कोई वैर भाव कर लिया, वैर भाव कर लिया और उस वैर भाव करने के बाद उन्होंने कहा कि आपको मान लो उस तांत्रिक से इस प्रकार का डर लगने लग गया उस व्यक्ति को, और उसने अपने गुरु को जाकर कहा कि गुरुजी मेरे उसके साथ इस प्रकार की खैसा बैसी हो गई।
डर लगने लगा।
तो उन्होंने कहा कि आप एक काम कीजिए कि इस मंत्र का जाप कीजिए और अपना घेरा बना लीजिए, आप घेरा बना लीजिए। और कोई भी उस तांत्रिक ने खड़ी चुनौती दे दी कि मैं आज आपका विनाश कर दूंगा, आपका इस प्रकार का नाश कर दूंगा। तो जब उन्होंने कहा कि आप विनाश कीजिए, नाश कीजिए, मुझे अपने गुरु पर विश्वास है, क्योंकि गुरु जो है परम ब्रह्म से भी परे है। तो इसी प्रकार से जब उन्होंने, उन्होंने, उन्होंने क्या करा, वैदिक शास्त्रों का जो ज्ञाता है होते हैं गुरु, उन्होंने ऐसा गूढ़ रहस्य मंत्र दिया जिससे उन्होंने अपना रक्षा कवच स्थापित कर दिया, तो जिसके प्रकार वो तांत्रिक किसी भी प्रकार का उनका भेदन नहीं कर पाया। तो इसी प्रकार की गुरु की शक्ति, मेरी भक्ति मेरे गुरु की शक्ति, फुरो मंत्रो ईश्वरो वाचा, क्योंकि गुरु हमारी भक्ति होती है और हमारे गुरु की शक्ति होती है। अगर आपको गुरु का चयन करना है, अब मैं क्योंकि वीडियो लंबी बन जाएगी तो मैं शॉर्टकट में वीडियो बना रहा हूं अब, तो क्योंकि आपको अगर गुरु को अपना धारण करना चाहते हो तो कैसे आप महादेव को अपना गुरु बनाना चाहते हो तो इस प्रकार महादेव को अपना गुरु बनाइए। आप शंकर भगवान पर एक दिन पहले जाइए, जिस दिन आपको गुरु पूर्णिमा से पहले, और शंकर भगवान से प्रार्थना कीजिए कि हे महादेव, हे त्रिवेणी, हे महादेव, हे गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णु, गुरुदेव महेश्वरा, मैं आपके श्री चरणों में नमन करता हूं और मेरा सौभाग्य होगा अगर आप मुझे शिष्य के रूप में स्वीकार करें। मैं कल आकर आपका पूजन करूंगा। इस संसारिक याचनाओं से बचने के लिए, संसारिक दुविधाओं से बचने के लिए मैं हर वक्त अपने गुरु का ध्यान करूंगा और अपने गुरु के वैदिक मंत्रों का मैं ज्ञान करूंगा। तो कैसे करना है आपने? आपने चंदन का एक तिलक बना लेना है, उसको आपने घिस लेना है। घिसने के बाद आपको अच्छे तरीके से, पूर्ण तरीके से जब वो पूर्ण लेप तैयार हो जाए और तो उसके बाद आपने शंकर भगवान का श्रृंगार करना है। अब श्रृंगार किस प्रकार करना है मैं आपको बताता हूं कि आपने सबसे पहले महादेव, माता पार्वती और सभी परिवार को आपने एक बारी स्नान करवाना है। स्नान करवाने के बाद फिर उसके बाद आपने जो तिलक बनाया है उसमें गंगा जल का छिट्टे से ही तिलक बनाना, अक्षत के 21 दाने लेकर चलना और उसका तिलक पूरा लेप तैयार हो जाए। चंदन ओरिजिनल होना चाहिए, खुशबू वाला सफ़ेद चंदन, सफ़ेद चंदन का तिलक लेना है। हाँ, अगर लाल का बनाना है तो अलग बनाइए, समझ गए? तो सफ़ेद जिसमें सुगंध उठती है, तो उस प्रकार आपने चंदन का तिलक लेना है और महादेव और सभी को तिलक लगाना है और महादेव पे त्रिपुंड लगाने हैं। त्रिपुंड, त्रिपुंड जानते हो? त्रिन त्रिपुंड ऐसे तो तिर त्रिपुंड लगाने हैं और महादेव से प्रार्थना करनी है कि हे गुरुदेव, मैं आपकी शरण में हूँ, मैं शरण पड़े की लज्जा रखिए और मुझे अपने चेले के रूप में स्वीकार कीजिए, ताकि संसार में मैं जो लोग अधर्म कर रहे हैं या पाप कर रहे हैं या किसी भी प्रकार, पहले आपका उद्देश्य पूर्ण होना चाहिए कि आप गुरु धारण कर रहे हो तो उसके बाद आप किस प्रकार का कार्य करोगे, ये आपको धारण होना चाहिए। अगर और उस प्रकार का धारण कर कर आप उस उद्देश्य के प्रति ही कार्य करोगे और जिस उद्देश्य के प्रति आप गुरु को धारण कर रहे हो, अगर इस प्रकार का चयन आपका होगा तभी आपको गुरु की धारणा स्वीकार होगी महादेव को। और उस प्रकार आपने क्या करना है कि हे महादेव, मैं साधना करना चाहता हूं और मैं इस संसार में आध्यात्मिक बुराइयों से बचना चाहता हूं या मैं लोगों की सेवा करना चाहता हूं और मेरा तह दिल से मैं आपको गुरु धारण करना चाहता हूं। अगर जब पूर्णिमा पर इस प्रकार कर कर आपने पंचअमृत तैयार कर कर ऐसे जल चढ़ाना है और फिर त्रिपुंड लगाने हैं और महादेव को सवा दो मीटर सफेद कपड़ा लेकर आपने पगड़ी बनानी है, पगड़ी, समझ गए? महादेव को सवा दो मीटर पे एक पगड़ी बना लेना या लपेट के आप इस प्रकार लपेट कर एक पगड़ी बना देना, अपने गुरु के ताज सिर पर ताज आप धारण करवाना। और वस्त्र का भी दान कर सकते हो किसी ब्राह्मण को या कि, किसी ब्राह्मण स्त्री को जोड़े से वस्त्र दान कर।
जोड़े से मतलब।
जो देखो गुरु के अंदर अगर कोई संस, अगर संसारिक गुरु है आपके व्यक्ति के रूप में, तो आपको गुरु और गुरु माँ का पूर्ण रूप से पूजन करना चाहिए। गुरु माँ को भी उतना ही सम्मान देना चाहिए जितना आप अपने गुरु को देते हो। ये नहीं देखना चाहिए कि इस संसार में कभी एक शक्ति के बगैर आप लड़ नहीं सकते।
क्योंकि इस संसार के हर चीज के दो पहलू बताए हैं, जैसे कि अंधेर पक्ष और चांदन पक्ष। उसी प्रकार अगर चांदन पक्ष माता का होता है, अंधेर पक्ष बाबा का होता है, तो दोनों का मिलन बहुत जरूरी है और दोनों शक्तियों को पावर आपके पास होनी चाहिए। इसी प्रकार आपने जब शंकर भगवान को इस प्रकार का पगड़ी पहना दी, तो इसी प्रकार से आपको माता को चुन्नी पहनवानी चाहिए अपनी पत्नी के हाथों से कि हम जोड़े से महादेव को गुरु धारण कर रहे हैं।
जोड़े।
अगर कोई किसी का संसारिक रूप से गुरु है तो वो अपने गुरु का पूजन करे। ये मैं उनके लिए बता रहा हूं, महादेव को गुरु बनाने के लिए जो धारण करना चाहता है और जो चाहता है कि मुझे वैदिक शक्तियां प्राप्त हों, और जो तो ये जिनका गुरु है वो ऑलरेडी अपने ही गुरु को पूजन पूजन करें, समझ गए।
जो धारण
तो लेकिन जिनका गुरु जो नहीं है, मान लो अब लोग बिचले पड़े रहते हैं कि हमें किसको गुरु बनाना चाहिए, नहीं दिख रहा, तो महादेव से बड़ा योगी इस संसार में कोई नहीं, क्योंकि जन्म के दाता मात पिता हैं, आप कर्म के दाता हो, आप मिलाते हो ईश्वर से, आप ही भाग्य बदाता हो, आप ही भाग्य विधाता हो। हे गुरु ब्रह्मा, हे गुरु विष्णु, हे शंकर भगवान, आपके चरणों में, हे गुरुदेव बनाम आपके चरणों में, चरणों में सारे तीर्थ धाम आपके चरणों में, हे गुरुदेव प्रणाम आपके चरणों में। गुरु का रहस्य बताने की मैंने चेष्टा करी है, लेकिन इनका रहस्य बहुत बड़ा है, इनका कोई पार नहीं है। गुरु एक ताला है, क्योंकि आप तो दुर्गा सप्तमी पढ़ते हो, माता की पूजा करती हो, तो
हाँ जी। शंकर भगवान के द्वारा सारे किलित हैं मंत्र
हाँ, क्यों आपको पता है कि जब दुर्गा सप्तमी में रात, जब रात्रि सूत पढ़ते हो तो उसमें स्पष्ट तरह लिख पर लिखा पड़ा है, महादेव ने माता गौरी को कहा है कि हे देवी, इस संसार में किसी भी चीज़ों का लोग गलत तरीके से इस्तेमाल ना करें।
लिख रखा है। यूज़ ना कर लें
तो इसी प्रकार ये जितने भी मंत्र हैं, वैदिक शास्त्र हैं, सब किलित हैं, इनको उत्कीलन कर मेरे द्वारा किलित है और इनको उत्कीलन करने की विधि पता होनी चाहिए।
मेरे द्वारा
ये गुरु ही बता सकता है, सिद्ध महापुरुष ही बता सकते हैं कि किसी चीज को उत्कीलन किस प्रकार किया जाता है।
कैसे?
तो दोस्तों, मैंने ये वीडियो बनाई है आपके लिए।
आज सवाल भी पूछ ले आज का सवाल।
और पूजन की बात बता दूं, अगर कोई अपने गुरु की पूजा करना चाहता है तो उसको अपने गुरु की पूजा में दिलो जान लगा देना चाहिए भैया, मैं तो ये बता रहा हूं, दिलो जान लगा देना चाहिए।
हाँ जी।
जो आपका दिल करे वो दो, जो आपका दिल करे। अगर रुपया है तो रुपया दो, अगर रुपया भी नहीं है तो एक समय का कुछ भी मिष्ठान है तो मिष्ठान दो, लेकिन दिलो जान लगा देना चाहिए। अगर है तो देने में कभी भी पीछे नहीं हटना चाहिए।
सच्ची श्रद्धा से।
पूर्ण रूप से दक्षिणा के साथ गुरु को पूजन कीजिए, गुरु माँ का पूजन कीजिए और सच्चे मन से गुरु का पूर्ण रूप से आप जाप कीजिए, आदर कीजिए।
आदर।
गुरु की निंदा स्वयं परमात्मा की निंदा है, क्योंकि गुरु को परमात्मा के बराबर का दर्जा इस प्रकार दिया गया है। क्योंकि जब संसार में देख लिया भाई ब्रह्मा विष्णु महेश सभी बैठ गए भाई कि अब क्या करना चाहिए, ये तो कलयुग है, ये तो घोर है, ये तो गंदा है कलयुग बहुत। तो उन्होंने कहा दिया कि एक बहुत बड़ा ताला तैयार करते हैं। ताला का मतलब आपके संसार की उलझने, आपके संसार की प्रॉब्लम है। तो ज-, क्योंकि इंसान है, प्रॉब्लम में फंसा ही रहेगा, नेचुरल सी बात है। तो उन्होंने एक ताला तैयार किया बहुत तकड़ा, जो आपके संसार की उलझने हैं, ग्रस्त जीवन है, दैनिक दिनचर्या है, लेन देन है, ये सब का सब जो है वो ता, चा, जो ताला तैयार किया।
चाबी।
और उसकी चाबी, अब कहते हैं ताला तो तैयार हो गया जी, संसार की उलझने तैयार हो गई, संसार की प्रॉब्लम तैयार हो गई, तो उसकी जो चाबी है कहते एक ही शख्स के हाथ में दे देनी चाहिए। कहता वो कौन? कहते जिसमें सभी शक्तियां विद्यमान हो। वो कौन है? वो गुरु है। तो गुरु ही उस ताले की चाबी है। मान लो जितने वैदिक मंत्र शास्त्र हैं तो उस वो जो है वो गुरु के द्वारा, लेकिन गुरु, गुरु के गुरु महादेव के रूप में भी पूजा जाता है, लोग हनुमान जी के रूप में भी पूजते हैं।
बताने।
तो मैं आगे भी आपको वीडियो बनाऊंगा कि हनुमान जी को किस प्रकार गुरु धारण करना चाहिए, महादेव को पूर्ण रूप से गुरु धारण किस प्रकार करना चाहिए।
देवी देव देवी के
समझ गए? वेद अगर तंत्र, तंत्र की क्रिया करना चाहते हो तो तंत्र की क्रिया से किस प्रकार गुरु धारणा करनी चाहिए। तो गुरु का रहस्य के बाद जो अलग-अलग रहस्य है, उस प्रकार से जो रहस्य है वो भी मैं आपको बताऊंगा।
अलग अलग है।
क्योंकि गुरु जो क्या करता है, गुरु कहता है कि निर्बल को बलवान बना दो, को गुणवान प्रभु, निर्बल को बलवान बना दो, मूर्ख को गुणवान प्रभु।
मूर्ख
समझ गए? तो मूर्ख को बल गुणवान बना देते हैं गुरु। तो इसी प्रकार से क्या है, गुरु जो है बहुत बड़ा रहस्य है। मैंने आपको बताया, अपने गुरु का दिलो जान से पूजन कीजिए, गुलाब की माला बनाइए या कुछ भी बनाइए, फूलों को या फूलों से स्नान करवा दीजिए।
फूलों की बात।
ये आपके अंदर के भाव है भैया, भाव की कोई कीमत नहीं होती मेरे भाई, मेरे दोस्तों, माताओं बहनों, भाव की कोई कीमत नहीं है।
माता माता बहन।
आप इष्ट को, देव को जिस भाव से पूजोगे स्वीकार है। तो वीडियो लंबी हो जाएगी।
और आज का सवाल रह गया।
आज का जो सवाल है मैं ये बता रहा हूँ कि आषाढ़ मास की जो पूर्णिमा ये बनाई जाती है, इसमें मान लो वो कौन है जिनका इस दिन जो जन्म हुआ वो कौन है, ये आपने उत्तर देना है। आषाढ़ मास की पूर्णिमा ये क्यों मनाई जाती है, ये मैंने आपको नहीं बताया तो मैं एक बीच में बोल रहा हूँ, आप देखना मत, यूट्यूब पे चेक मत करना।
क्यों क्यों मनाई जाती है?
तो दोस्तों जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। आपका परिवार सुरक्षित रहे ऐसी कामना अपने इष्ट देव श्री बालाजी महाराज से करता हूँ और अपने आराध्य गुरुदेव से करता हूँ। जय श्री राम, जय गुरुदेव।